नमस्कार मैं दिनेश कुमार चरण आप सबका इस यूटूब चैनल हिंदी शाहित्य का अध्यन में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल हिंदी शाहित्य का अध्यन को सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें साइड में दिये हुए बेल आइकन को भी दबाए ताकि आगे आने वाला प्रतेक अप्डेट आप तक सबसे पहले और आसानी से पहुंच सके वीडियो सरंखला की इसी कड़ी में आज मैं आपके सामने हिंदी शाहिते के तीश इसे महतोपन प्रशन लेकर आया हूँ जो आपकी प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए उप्योगी शाबित होने वाले हैं तो इस सारे प्रशनों को ध्यान से सुनना और इसे हमेशा याद रखना है आपको और इसलिए आप इस वीडियो को लाश तक देखना था कि कोई भी इसा प्रशन आपके लिए नहीं चूट जाए जो अगले प्रिक्षा में आपके लिए आ सके तो इसके लिए महतोपन है कि आप पूरे वीडियो को ध्यान से देखें सारे प्रशनों को समझे और अगर किशी प्रकार का डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में आवश्य बताएं अगर आपको मेरे द्वारा बनाएगे वीडियो पशंद आते हैं तो उसे लाइक करें कमेंट बॉक्स में मुझे अवश्य बताएं आपको किस तुरह के मेरे द्वारा बनाएगे वीडियो लगते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि सबसे पहला प्रश्ण है नए प्रतिमान पुराणे निकस नामक अलोचनात्मक्रती के लेखक कोन है तो पुराणे नए प्रतिमान और पुराणे निकस नामक अलोचनात्मक्रती के लेखक है लक्ष्मी डॉक्टर लक्ष्मी कांत कुछ शाथियों के कमेंट आ रहे थे कि जैदा करसर को मत गुमाय करो ताकि आपको दिखते नहीं है तो इसको आगे से मैं ध्यान में रखूंगा तो थोड़ी शी आदत पड़ गई है तो अगर थोड़ा बहुत इसा हो धिरे-दिरे आदत कम हो जाएगी और अगला प्रश्ण है अभीवेंजनाबाद सिध्धान्त क करते हैं और अभीवेंजनाबाद सिध्धान्त का प्रती पादन करते हैं और दरसल अभीवेंजनाबाद जो शिध्धान्त है वह हमारे भारती कावे शास्तर के वक्रोक्ती शिध्धान्त से संबंद रखता है यानि कहीं ने कहीं समयता है इसी को आधार बनाकर आचारे रा विलायती उत्थान भी कहते हैं अगला प्रशन है धुनी शिद्धान्त के प्रवर्तक कोन है तो ये आनंद वर्धन है दरसल भारती कावे शास्तर में क्या होता है कि कावे की आत्मा को लेकर बहश होती है कि कावे की आत्मा किशे माना दे मतलब वह कौन सा तत्तो है जिसके न उसी प्रकार कावे के लिए वह कौन शात्तो है जो कावे की आत्मा कहलाने के योग्य है तो उसी क्रम में क्या होता है कि अनेक आचारियों ने अपने अपने मत प्रसूत किये तो उसमें धोनी वादी आचारी आनंद वर्धन थे धोनी शिद्धान्त के प्रवर्धक उन्होंन द्वारा दूसरा है अलंकार समपर्दाई जो आचारी भामह द्वारा तीसरा है ध्वनी शंपर्दाई आनन्दबर्धन वुर्धन द्वारा जाता है है वक्रोगती आंचारी कुंटक द्वारा यह कि अगला प्रश्ण है कवे की अनुभूती का साधार्निकर्ण किसने माना है तो कवी की अनुभूती का साधार्णिकर्ण माना है डोक्टर नगेंदर जी ने भारती काविशास्त्र में भठनायक एक ऐसे आचारे थे मतलब रश शूत्र के तेशेरे वेख्या का जिन्होंने सधर्णिकन शिद्धांत का प्रतिबादन किया है और उशी करम में सधर्णिकन किशका होता है किशके साथ होता है तो डोक् बाठक सी रूप में अभव करने लगे तो उसका सधर्णिकन हुआ अगला प्रशन है भटतनायक के अनुसार सधर्णिकन क्या है दरसल भटतनायक ने सधर्णिकन शिद्धान्त का प्रतिपादन किया है और नहों ने ये माना था कि शब्द रूप कावे की तीन व्यापार होते हैं एक अभीदा व्यापार दूसरा है भावक्तों व्यापार तीसरा भोजक्तों व्यापार भावक्तों को वो सधर्णिकन मानते हैं भीदा के इंतरगत शधर्णिकन होता है और भोज़कतव के इंतरगत क्या होता है हम अपने ही रज का सोरी इस्ताइभाव का दस रूप में भोग करते हैं वो होता है भोज़कतव है अगला प्रशन है आधिकाल को वीर काल किस ने कहा दरसल वीर गाथा काल आचारी रामचंदर शुकल की कि द्वारा कहा गया है और वीर काल विशुनात परशाद मिश्र कि द्वारा कॉछण नाम था काल वो आचारे राम चंद्र, शु खर जाता था सबसे पहले वहीं होता है तो है, इसा नाम था जो एक मात्र कव्यत्री थी एक मात्र इस्त्री थी जो प्रकार की भग्दी कर रहे थी उन्हें इन्हें दक्षिन भारत की मीरा भी कहा जाता है अगला प्रेश्ण है श्री शंपरदाय के प्रवर्तक श्री शंपरदाय रामानूज अचारे ठीक है रामानूज अचारी रामानूज जो है वो दरसल रामानूज की भक्ति परंपरा से ही रागवानन्द आते हैं तो इस प्रकार से दक्षेन से उत्तर भारत में भक्ति का प्रशार होता है और रामानूज ने स्री शंपरदाय का प्रवर्दन किया था अगला प्रशन है चंडी चरीत्र नामक कावे है वो किसका है तो गुरु गोविंद शिंग का चंडी चरीत्र बहुत ही महतोपून कावे है अक्षर परिक्षाओं में पूछे जाने योगे एक प्रशन है तो आपको ये ध्यान में रखना है अगला प्रशन है साहिते सहचर नामक निबंद किसका है तो साहिते सहचर नामक निबंद आचारी हजारी परशाद दुवेदी जी का निबंद है आधुने के एक महतोपून उपंद्यासकार भी है निबंदकार भी और अलोचक भी है अलोचक के रूप में इनकी बहुत अच् मलब अगर देखा जाए तो एक प्रिय परवास वेदेही वनवास और रसकलश यह तीन इनकी महतोपूल कावे हैं प्रिय परवास और वेदेही वनवास है यह दोनों खड़ी बोली हिंदी में लिखे गई है और रसकलश है जहां तक मेरी मैंने पढ़ा है यह ब्रजभाशा मे लिखा गया है अगला प्रशन है समालोचना दर्श नामक करती किश्की है समालोचना दर्श नामक करती है जो जगनात्दास रतनाकर की करती जगनात्दास रतनाकर आधुनिक युग में भी ब्रजभाशा में लिखने वाले एक प्रतिनिधी रसनाकर है इनकी एक मेहतोपू बिहारी सथे पर लिखी गई ठीका है, जिसका नाम है बिहारी रतना कर। अगला प्रशन है मैं नीर भरी दुख की बदली विस्तरत नभका कोई कोना मेरा न कभी अपना होना उमडी कल्थी मिटाद सली परिचे इतना इतिहाश यही उमडी कल्थी मिटाद सली यह बहुत ही इनकी एक वेदनापूर्ण लखी गई पंक्तिया है महादिवी वर्माजी क कि प्रतिया तो यह बहुत ही प्रसेद है और हमेशा ध्यान में रखना है एक शर्षी प्रतीव की प्रक्षा में पुच्छी जाती है कि अगला प्रशन है ग्राम्या नमक जो कावी हो किसका है दरसल 25 जी का काव और ती च्यार चलन सामें भूर्ण होता है सबसे पहले कावि हम देखते ह类 कि यह यहें ब्रवर्ण में उन्षके प्रभावित व कि अगला स्नहें प्रकाशित होता है अगला प्रशन है राणु रेणु जी के किस अपन्यास का कथानक पूर्णिया जिले का परानपूर गावं पर आधारित है अगला प्रशन है निपूर्णि का किस अपन्यास की पात है पात रहे निपूर्णि का दरसल बान भट की आत्मकथा नामक पन्यास की पात रहे जो नीश-चियालेस में प्रकाशित होता है और बान भट की आत्मकथा जिसका लेखन आचारी हजारी परशाद दुएदीजी करते हैं और निपूर्णि का की अलाबा इसमें बानभट सुच अगला प्रशन है जूठासत नामक जो उपन्यास है इसके दो खंड किसे निए से परकार्श करता है एस पर अधहरित है और यह मांकशवाद बाद अग्ला प्रशन है ज्एवर्धन किस प्रकार का अपन्यास है ज्एवर्धन ज्एन जिक वैंटुपूर्ण अपन्यास का विशह है वो राजनितिक अग्ला अगला प्रशन हें, अपने अपने अजनबी नामक उपन्यास किस पर आधरी थे अपने अजनबी नामक उपन्यास है, उघ्ये जी का महतवन उपन्यास है, और यह अस्तित्यस वाद जियौण दर्शन पर आधरी यग्याजी खाwe owner बंद है अ nhấtलों है अगला प्रशन है अमृतलाल नागर को किस रचना पर शाहेती अगादमी प्रशकार दिया गए था किम्रतलाल नागर आधुनिक यू कि एक महत्वपन उपनियास कार है उन्हें अम्रतोर व्श नामक उपल्चार के साहित्य अकादमी प्रशकार दिया गया था अगला प्रशन है किस उपन्यास में आपात कालेन यातना का चितरण किया गया है जब उनीशो पिचतर से शितर में देश में आपात काल लागू होता है तो उस समय की यातना किस परकार से एक परिवार जो एक विशेश गली में रहता है वो किस परकार से एक मद्यम वरग और गरीब व्यक्ति है वो किस परकार से यातना के शिकार होते है उसका जितन होता है कट्रा भी आरजू में राही मसुम रजा का उपन्यास है अगला प्रशन है लाल पान की बेगम नामक कहानी किसकी है तो ये फणिस्वरनाथ रेनु की कहानी है फणिस्वरनाथ रेनु की कहानी है अगला प्रशन है हनसा जाई अकेला कहानी किसकी है तो मारकंडे की कहानी है मारकंडे भी एक महत्वरन रसनाकार है जो कहानी के शेतर मे अपनी एक अलग पहसान बनाते हैं अगला प्रशन है प्रशाद की कहानिया किस परकार शकी है प्रशाद की आधिकांस्त कहानिया भावात्मक और कलपना प्रधान कहानिया मरलो से लगबग सभी कहानिया भावनात्मक रूपशी इंसान को जोड़ती है आगला प्रस्टन है नीलम देश की राज-कन्या नामक कहानी किसकी है तो यह जैनेंदर की कहानी है जैनेंदर भी आधनेक यूग के मेहतोपॉन मनुफिसलेश्ण वादी उपन्यास कार है कहानी कार है तो यह इनकी है तो बुड़ कहाने हैं सर्चेतन कहानी अंदोलन दरसल उननीश कोण की बस साथ कहानी में एक अंदोलन से छिट जाते कई विचार धारां को आधार बना कर वेगा चोट इस परकार की भाव धारा जो एक एक आंदोलन का रूप ले लेती है तो स्राचेतन भी उनमें शीक बहानी आंदोलन था जो उनीश्व चौसट शे प्रारंब होता है इसके प्रवर्थ तक महिप शिंग थे और आधार पत्रीका के मादें से इसका प्रशार हो रहा था अगला प्रशन है प्रशाद के किस नाटक में जैचंद की प्रश्चाता आप करते हैं जैचंद जरसल एक भारती राजा थी जिन्होंने इसने को मुहमद गोरी का शाथ तिया था प्रश्ची राज की विरुद्द तो इस प्रकार से उसके प्रश्चित नामक उन्होंने एक नाटक लिखा था जैचंद की प्रशाद जी में जीने उनीशों चौदा में जिसका प्रकाशन होता है इसमें वह इस बात को दर्शाते हैं कि किस प्रकार्शी वह प्रश्चाता करते हैं अगला और अंतिम प्रश्चन है आध्य अधूरे नाटक है वह आधारित हैं तूट अपनी मनोच्छा को पूर्ण भी नहीं कर पा रहा है मतलब किसी में अधूरापन दिखाई देता है तो यह अंतिम प्रश्चन था तो आशा करता हूं मेरे द्वारा दीगी ज्यानकारी आप सब की प्रिक्षाओं के लिए उप्योगी शावित होगी आज के लिए इतना ही आपका बहुत पहुत धन्यवाद